Hello friends, welcome to YouTube channel Farida digital communication. Farida digital communication में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैंने बताया था कि आप लोगों को हम UTI PSA का जो फ़ोटो सिग्नेचर क्रॉप होता है तो फ़ोटोशॉप से कैसे बनाना है इसके रिगार्डिंग मैंने बोला था और बहुत सारे रिटेलर ने मेरे को कमेंट करके भी बताया था कि सर इसके ऊपर एक वीडियो बनाओ कि UTI photo signature Photoshop से कैसे बनाना। तो Adobe Photoshop 7.0 जो होता है वो वहाँ से UTI photo signature कैसे बना बनाना पड़ता, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है। आप वीडियो को एकदम शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए, स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर UTI photo signature neat and cleanly A to Z मैंने बताया। तो चलिए वीडियो आप देखते रहिए और सबको मेरा तरफ से निवेदन है कि अभी तक जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और side by side bell icon को भी प्रेस करके रखिए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। आप जानते हो कि हमारे चैनल पर NSDL और UTI AEPS online form fill up इसके रिगार्डिंग ज़्यादातर वीडियो अपलोड होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करता हूँ आज का वीडियो है वो खोल लेता हूँ। PSA का पोर्टल खोल लिया। देखा दोस्तों, यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन का ऑप्शन है, डॉक्यूमेंट्स का साइज क्या होता है वो भी दिखाता है। चलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये है एक डॉक्यूमेंट्स और यहाँ से हम बनाएंगे फ़ोटो एंड सिग्नेचर, वो भी फ़ोटोशॉप से। ठीक है, चलिए ये फाइल को हम फ़ोटोशॉप के अंदर ओपन कर लेता हूँ। ये फ़ोटोशॉप में ओपन हो गया है। तभी इस यहाँ से फ़ोटो एंड सिग्नेचर कैसे क्रॉप करके निकालना है, तो फ़ोटो का जो साइज होता है UTI में, फ़ोटो का साइज होता है 213 इंटू दो सौ तेरह पिक्सल और DPI रहता है 300 DPI। तो सबसे पहले आपको फाइल में जाना है, फ़ोटोशॉप ओपन करके, और न्यू में जाना है। न्यू जाने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सारे ऑप्शन 300 300 है, तो 200 200 करना है, 213 और वो 213 पिक्सल रहेगा, ये पिक्सल रहेगा और रेजोल्यूशन 300 रहेगा, 300, और यहाँ पर पिक्सल इंच रहेगा। मोड में आरजीबी कलर रहेगा, कंटेंट में वाइट रहेगा। ठीक है, आ, उसके बाद क्या करना, ओके कर देना। ठीक है, इसको ध्यान में रखिए, ये चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट है। विड्थ रहेगा 213, हाइट रहेगा 213 पिक्सल, रेजोल्यूशन 300। ये फ़ोटो का मेज़रमेंट है। चले इसका फ़ोटो का मेज़रमेंट यहाँ पर आ गया है। अभी सिग्नेचर का मेज़रमेंट क्या है, सिग्नेचर का मेज़रमेंट भी हम कर लेता हूँ। फाइल में जाके न्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर रहेगा आपको 444।
और नीचे देना है 205, 205, और DPI कितना होगा 600 DPI। बाकी जो था पिक्सल इंच ये सेम रहेगा, सिर्फ ये चेंजेस हुआ मेजरमेंट में। 444 हाइट होगा 205 और रेजोल्यूशन है 600, ये सिग्नेचर के लिए है। चलिए इसको भी हम ओके कर दिया। अभी दोस्तों देखो, मान लीजिए कि आप एक साथ 4-5 फ़ोटो एक साथ रेडी करोगे तो जस्ट इसके ऊपर राइट क्लिक करना और डुप्लीकेट ऑप्शन पर क्लिक करके ओके कर देना, तो फिर एक नया ऑप्शन खुल जाएगा, ऐसा फ़ोटो का मेजरमेंट खुल जाएगा। इससे भी डुप्लीकेट ऑप्शन पर क्लिक करो, ओके कर देना, बस खुल जाएगा। ठीक है, इस टाइप से खुल जाता है। अभी फ़ोटो को कैसे क्रॉप करना है वो देख लीजिए। मैंने तो पीडीएफ को स्कैन कर लिया पहले थे, सॉरी ये जेपीजी फॉर्मेट में मैंने हमने फॉर्म को फिलअप किया अपने हाथों से और फिलअप करके स्कैन कर लिया। आप चाहे तो पहले सीएसए फॉर्म को फिलअप करके उसको प्रिंट आउट निकाल के भी कर सकते हो, दोनों प्रोसीजर चालू है। तो मैंने पहले ही स्कैन कर लिया, इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेता हूँ सिग्नेचर को क्रॉप करने के लिए। जूम कर लिया फोटो एंड सिग्नेचर, अब भी हम क्रॉप करेंगे। यहाँ पर देख रहे हैं टूल्स है, ये राइट क्लिक करता हूँ और सबसे ये ऊपर वाला जो चीज़ है रेक्टेंगुलर मर्क्यू टूल, मर्क्यू टूल जो देख रहे हैं रेक्टेंगुलर मर्क्यू टूल, ये वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसको फ़ोटो को पहले यहाँ पर आपको जितना फ़ोटो लेना है, जितना मेज़रमेंट आपको चाहिए, ऐसा आप ऐसा ड्रैग कर दीजिए। ड्रैग करने के बाद आपको क्या करना है, ये फोटो ये टूल्स फ्री कर देना, इसको ऊपर क्लिक करना। ठीक है, ये बॉक्स के साइड में जो टूल्स फ्री बटन है इसके ऊपर क्लिक करना, मूव टूल लिखा हुआ है और फोटो मैंने मार्किंग करके रखा ये देखो, और इसको डायरेक्टली उठा के हम यहाँ पर छोड़ देंगे। यहाँ पर आ गया है। अभी सिग्नेचर को भी हम ऐसे कर लेंगे, सिग्नेचर को भी कर लेंगे। फिर बॉक्स के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और सिग्नेचर को हम यहाँ से लेंगे और इतना लेके टूल्स फ्री करेंगे, मूव टूल, और फिर सिग्नेचर बॉक्स के ऊपर हम छोड़ देंगे। चलिए इसको हम काट देता हूँ और ये बाकी दोनों जो मैंने बनाया था इसको भी हम काट देता हूँ क्योंकि ये दोनों ज़रूरी नहीं है, मैं एक बंदे का ही फ़ोटो बनाऊंगा। तो चलिए इसको पूरा मैक्सिमाइज कर लेता हूँ और साइज एकदम बराबर कर लेना है। ठीक है, इसको कर लिया, अभी सेव कर दूंगा। फाइल में जाके सेव ऑप्शन पर क्लिक करना और जिस फाइल में आप सेव करना चाहते हो उस फाइल में सेव कर लेना। हम ये डाउनलोड में सेव कर लेता हूँ जहाँ पर कस्टमर का सब डॉक्यूमेंट्स है, और जेपीजी मोड पर सेव करना। यहाँ पर लिख देता हूँ फ़ोटो, ठीक है, ये फ़ोटो सेव हो गया। चलो इसको हम काट देता हूँ। अभी बाकी रह गया सिग्नेचर। सिग्नेचर को भी आप ऐसा सेट कर लीजिएगा, ठीक है, इस तरह सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद इसको भी फाइल में जाना, सेव ऑप्शन पर क्लिक करना और इसको भी जेपीजे फाइल में सेव करना है। और यहाँ पर लिख देता हूँ साइन, एस I G N, हो गया। इसको भी सेव कर देता हूँ। दोनों जेपीजे फाइल में सेव करना है। चलो फोटो एंड सिग्नेचर तो हमने फोटोशॉप से बना लिया हूँ। अभी देखना पड़ेगा, आप जानते हो कि UTI का फोटो 30 के बी होना चाहिए और सिग्नेचर 60 के बी के नीचे होना चाहिए, मतलब 60 के बी, 30 के बी और 60 के बी। चलिए प्रॉपर्टीज चेक करके देख लेता हूँ। इसके ऊपर राइट क्लिक कर लेता हूँ और प्रॉपर्टीज में जाके देख लेता हूँ। ये देखिए 57 के बी हो गया है, 60 के बी हो गया, मतलब ज़्यादा हो गया फ़ोटो का साइज। ये फ़ोटो का size 30 के बी होना चाहिए, ठीक है, और सिग्नेचर का साइज 60 के बी होना चाहिए। ये आप ध्यान में रखिए। इसका मेजरमेंट हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा। सिग्नेचर का साइज तो एकदम बराबर है, 56 है, तो सिक्सटी, 60 के बी का नीचे होगा भी तब भी चलेगा और फोटो 30 के बी से नीचे होगा तब भी चलेगा। तो ये फ़ोटो का साइज हम कैसे घटाएंगे, उसके लिए गूगल से आपको एक सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है। छोटा सा फाइल है, चलिए आपको डाउनलोड करना है RIOT, RIOT सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो RIOT हम डाउनलोड कर लेता हूँ। तो RIOT ये देखो, ये radical image optimisation tool R I O T इसका फुल फॉर्म है। ये सबसे पहले वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। सबसे पहले वाला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये जो फ्री डाउनलोड है इसके ऊपर हम क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखो ये RIOT वाला जो सॉफ्टवेयर है ये डाउनलोड हो जाएगा। एक्चुअली यहाँ से फ़ोटो एंड सिग्नेचर दोनों का जो मेज़रमेंट है वो घट जाएगा। फ्री डाउनलोड फॉर पीसी ये वाला ऑप्शन पर, जो फ्री डाउनलोड फॉर पीसी ये वाला ऑप्शन पर हम क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद RIOT का जो सॉफ्टवेयर है वर्जन 1.0.1 ये अभी डाउनलोडिंग हो रहा है। तो यहाँ पर would you like to send notification ये अलाउ मांग रहा है, तो मैं डिसमिस कर देता हूँ, अलाउ नहीं करूँगा, ठीक है। ये RIOT सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो चुका है।
तो आप लोगों को पता चल गया, गूगल में सर्च करना है रियोट। रियोट सर्च करने के बाद सबसे पहला वाला जो ऑप्शन आएगा उसके ऊपर क्लिक करना। 2.7 MB का फाइल है, ये हो गया है डाउनलोड। जस्ट इसको आप शो इन फोल्डर कर लेता हूँ। शो इन फोल्डर में यहाँ पर आ गया है, इसको राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेता हूँ। रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके ये मांगेगा ऑथेंटिकेशन, येस कर देना और नेक्स्ट, I agree, उसके बाद नेक्स्ट और उसके बाद इंस्टॉल वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। छोटा सा फाइल अभी इंस्टॉल हो जाएगा और इसका जो इमेज है देख रहे हैं आप, ये आइकॉन देख रहे हैं रियोट का। तो अभी डाउनलोडिंग कंप्लीट हो गया, क्लोज कर देता हूँ। तो ये सब काट देता हूँ हम, ये सब हम काट देता हूँ। अभी फिर से हम चलता हूँ रियोट सॉफ्टवेयर कहाँ पर डाउनलोड हुआ वो देखने के लिए। देखो डेस्कटॉप में रियोट का कोई ऑप्शन ही नहीं आया, तो क्या करना है, हमको ढूंढना है। यहाँ पर गया मैंने, ये रियोट देखो, इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद मोर वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ और मोर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ओपन फाइल लोकेशन कर लेता हूँ और इसके ऊपर राइट क्लिक कर लेता हूँ और सेंड टू डेस्कटॉप वाला ऑप्शन शॉर्टकट ये ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो डेस्कटॉप पर ये आ गया है, ठीक है। चलो डेस्कटॉप पर आ गया, इसको हम डबल क्लिक कर लेता हूँ। डबल क्लिक करने से ये खुल जाएगा। देखो खुल गया है रियोट का सॉफ्टवेयर। अभी क्या करना, फ़ोटो का साइज़ कितना है आप खुद ही देख लीजिए। यहाँ पर फ़ोटो का साइज़ दिखाएगा, यहाँ पर घटाने के बाद दिखाएगा। तो फ़ोटो को ड्रैग कर देता हूँ, डायरेक्टली माउस को पकड़ के ड्रैग कर देता हूँ। पहले था 57.92 KB, अभी कितना दिखा रहा है, अभी 8.78 KB। इतना कम नहीं चलेगा, 30 KB चलेगा। चलो इसको हम बढ़ा देता हूँ और कितना हुआ 33 हो गया, वो भी नहीं चलेगा, थोड़ा सा कम कर देता हूँ यहाँ से घटा के, ये 25.69 KB हो गया। क्या करना है, सेव ऑप्शन पर क्लिक करना। सेव पर जब क्लिक करोगे यहाँ पर सेव बटन दबाना है। तो फिर से बोल रहा है photo JPG already exist, do you want to replace it. वो पहला वाला जो फोटो था वो रिप्लेस होके ये वाला सेव हो जाएगा, तो येस कर देना। आपका पहला वाला हट गया और दूसरा वाला हो गया। पहले वाला फोटो तो 50 कभी से ज़्यादा था, अभी देखो इसका पच्चीस दशम दशमलव छः के बी हो गया। चलो इसका साइज ठीक हो गया। सिग्नेचर की भी देख लो, सिग्नेचर हम यहाँ पे ड्रैग कर लेता हूँ। पहले 50.24 के बी था और अभी भी तो अभी 27 पॉइंट ये है। तो ये सिग्नेचर घटाने का कोई ज़रूरत नहीं, अगर ज़्यादा होगा तो घटा लीजिए, सिग्नेचर 60 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो यहाँ से दोस्तों RIOT सॉफ्टवेयर से बहुत आसानी से आप फ़ोटो सिग्नेचर बना सकते हो। बस ये तो बन गया फ़ोटो एंड सिग्नेचर। पीडीएफ कैसे बनाना है? पीडीएफ बनाने के लिए एक सॉफ्टवेयर है JPG to PDF converter. ये सॉफ्टवेयर का डाउनलोडिंग लिंक हम वीडियो में दे देंगे कैसे बनाना है। ये सॉफ्टवेयर हम खोल लिया, ऐड ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद ये जितना भी फाइलें हैं सब फाइल को हम एक एक करके यहाँ पर ड्रैग करेंगे। तो सबसे पहले एक्नॉलेजमेंट स्लिप देना चाहिए। स्लिप तो फिलहाल नहीं है क्योंकि मैंने अप्लाई किया नहीं। उसके बाद देना है आधार कार्ड और जो जो डॉक्यूमेंट्स आप लगाओगे सारे डॉक्यूमेंट्स देना। ये करेक्शन है इतने, इसलिए इतना ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स है, नहीं तो न्यू के लिए सिर्फ आधार ही काफ़ी है। और ये कन्वर्ट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना। कन्वर्ट वाला ऑप्शन पर जब क्लिक कर दोगे तो ये बन जाएगा। अभी 50% कंप्रेस्ड क्वालिटी में है। चलो पीडीएफ यहाँ पर खुल गया है। आउटपुट फोल्डर सी ड्राइव में ये आउटपुट फोल्डर है, यहाँ पर आ गया। राइट क्लिक करके देख लेता हूँ कितना साइज आया, 1.20 MB। तो 2 MB का नीचे होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा मैं बढ़ा लेता हूँ इसको, सिक्सटी, सिक्सटी कर लेता हूँ और फिर से कन्वर्ट कर देता हूँ। और देखो अभी साइज कितना आएगा, 1.20 था, अभी कितना आया देखो। सी ड्राइव में जाना है कंप्यूटर में, सी ड्राइव में आउटपुट फोल्डर है, यहाँ पर आ गया। राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ, 1.40 MB हो गया। चलो ये पीडीएफ खोल के देख लेता हूँ। पीडीएफ जो सॉफ्टवेयर से बनाया, ये सॉफ्टवेयर का डाउनलोडिंग लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और RIOT सॉफ्टवेयर का डाउनलोडिंग लिंक भी हम सॉफ्टवेयर पे दे देंगे, ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे देंगे। और फ़ोटोशॉप तो आप लोगों के पास होगा, नहीं तो आप, आप लोग गूगल से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ADOBE PHOTOSHOP तो मैक्सिमम रिटेलर का पास रहेगा, वहाँ से आप फ़ोटो आसानी से बना सकते हो। और ये फ़ोटो सिग्नेचर UTI से अपलोड हो जाता है। देखो पीडीएफ को हम दिखाता हूँ कि पीडीएफ का क्वालिटी कैसे बना और ठीक ठाक हुआ कि नहीं, आप देख लीजिए। पहले देखिए एप्लीकेशन फॉर्म का फर्स्ट पेज, ये करेक्शन था, ये फर्स्ट पेज आ गया। अभी आधार कार्ड आ गया, अभी देखो पैन कार्ड का कॉपी आ गया और लास्ट में आ गया वोटर कार्ड, ठीक है। इसका नाम और फादर नाम का चेंज है, इसलिए वोटर कार्ड मैंने लगाया। तो पीडीएफ बन गया दोस्तों। अभी फ़ोटो सिग्नेचर एंड पीडीएफ तीनों चीज़ इसका बन गया है। चलिए पीडीएफ को यहाँ पर हमने ड्रैग कर लिया। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग ये वीडियो बनाने वाला चाहिए, बनाने वाला था कि फ़ोटो सिग्नेचर पीडीएफ कैसे बनाना है, स्पेशली इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहते थे। तो दोस्तों वीडियो आज यही तक। वीडियो।